नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से होंगे और आप लोगों की तैयारी भी जबरदस्त तरीके से चल रही होगी। नया चैप्टर स्टार्ट हो रहा है आप लोगों के लिए, एज मतलब आयु। आयु से संबंधित दोस्तों जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उन प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए आज की क्लास में हम आपको बहुत ही आसान तरीका बताएंगे। और दोस्तों एज से हमेशा एक क्वेश्चन एग्जाम में आता है, कभी-कभी दो क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है। तो आज की क्लास आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सभी प्रश्नों को सभी स्टूडेंट एकदम अच्छे तरीके से देखेंगे और नोट जरूर करेंगे। सिंपल तरीका बताएंगे दोस्तों, आपको एज के प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए पेन उठाने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। रेशियो एंड प्रोपोर्शन के बाद हम एज पढ़ाएंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे, नोट जरूर करेंगे। देखिए क्वेश्चन को, एक प्रश्न को हम कई तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। एक प्रश्न को हम बहुत सारे तरीकों से सॉल्व कर सकते हैं। कौन सा आसान होगा आप लोगों के लिए, कौन सा आप एग्जाम में सॉल्व करेंगे मेथड से, सारे मेथड हम आपको बताएंगे। प्रश्न को पहले आप सभी स्टूडेंट एकदम अच्छे से पढ़िएगा, ध्यान दीजिएगा, प्रश्न को एकदम अच्छे से पढ़ने की जरूरत है। पहला क्वेश्चन देखिए, पहला क्वेश्चन है दोस्तों, यहां पे दो भाइयों हैं, ध्यान दीजिएगा, भाइयों की आयु का अनुपात, ध्यान दीजिएगा, फाइव इस टू एट है और उनकी आयु में अंतर बारह वर्ष है। उनकी आयु ज्ञात करें, ध्यान दीजिएगा, दो भाइयों की, ध्यान दीजिएगा, आयु का अनुपात दिया है फाइव इस टू एट और उनकी आयु में अंतर क्या है दोस्तों, बारह वर्ष है। उनकी आयु ज्ञात करें, ये क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए। तो इसमें ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है। कितने भाई हैं, दो भाई हैं और उनके आयु का अनुपात क्या है, फाइव और एट। तो मतलब उनकी आयु दोस्तों क्या होगी, ये फाइव एक्स वर्ष का है और ये दोस्तों एट एक्स वर्ष का है, ठीक है, समझिएगा। और क्या दिया है दोस्तों, उनकी आयु में अंतर। अंतर मतलब दोस्तों क्या होता है, अंतर क्या होता है, मतलब मान लीजिए दोस्तों आप 20 वर्ष के हैं, आपका बड़ा भाई जो है दोस्तों 25 वर्ष के हैं, तो दोनों लोगों के आयु में अंतर क्या होगी, बड़े भाई में से छोटे भाई की आयु, यानी 25 में से 20 घटाएंगे, 5 वर्ष का जो आएगा वही क्या होगा, अंतर होगा। अंतर मतलब बड़े में से छोटे को घटाना। तो इसमें बड़ा कौन है दोस्तों, एट एक्स, छोटा कौन है, फाइव एक्स। तो अगर दोस्तों हम इसमें से eight x minus five x करें, ध्यान दीजिएगा, eight x minus five x करें तो क्या होगा दोस्तों, बारह वर्ष होगा। यही तो कह रहा है ना, उनकी आयु में अंतर क्या है दोस्तों, बारह वर्ष है, ध्यान दीजिएगा। तो अब देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना, और उनकी आयु पूछ रहा है, मतलब फाइव एक्स और एट एक्स की वैल्यू क्या है, तो ज्यादा कुछ नहीं, एट एक्स में से फाइव एक्स दोस्तों क्या करेंगे, माइनस करेंगे। ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, एट एक्स में से फाइव एक्स माइनस करेंगे थ्री एक्स, थ्री एक्स बराबर क्या हुआ, बारह। तो एक्स बराबर दोस्तों क्या होगा बताइएगा, पक्षांतर करना तो सीख गए होंगे, थ्री गुने एक्स है तो थ्री गुने में है, बराबर कुधर जाएगा, भाग में होगा।
यानी बारह बटा तीन, तो तीन चौको बारह। X बराबर क्या आएगा दोस्तों, ध्यान दीजिए, x बराबर चार, ठीक है। अब ज्यादा कुछ नहीं करना है, छोटा भाई 5x, बड़ा भाई 8x। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे दो भाई थे, एक दोस्तों 5x, सेकंड वाला दोस्तों 8x, ठीक है। तो इसकी क्या हो जाएगी दोस्तों, x की वैल्यू क्या आया है, फोर आया है ना, तो फाइव इंटू फोर, ध्यान दीजिएगा फाइव इंटू फोर क्या होगा, ट्वेंटी, एट एक्स आया है, एट इंटू एक्स की जगह फोर, आठ चौको क्या होगा, बत्तीस, ठीक है। बीस वर्ष और बत्तीस वर्ष उनकी आयु होगी। किस ऑप्शन में बीस बत्तीस है, ऑप्शन नंबर पहले में है, ध्यान दीजिएगा। और ये आपका दोस्तों मेथड वन है, ध्यान दीजिएगा, पहला मेथड है। अभी हम आपको और तरीका बताएंगे, पहले आप इसे सीखिए। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे। ये जो हम आप लोगों को नोट कराएं, आप सभी स्टूडेंट पहले इसे सीखिए। हाँ, सभी स्टूडेंट मेथड वन सीखिए, कैसे किए हैं एक्स मान के। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे। वेरी गुड, क्योंकि सभी स्टूडेंट का बीस बत्तीस आ रहा है, बीस बत्तीस हो रहा है, सभी स्टूडेंट एकदम सही है, बहुत अच्छे। हाँ समझिए क्वेश्चन को धीरे धीरे हम आगे ले चलेंगे। ये आपका क्या है, ध्यान दीजिएगा, हाँ लेवल वन है, जीरो लेवल तो कंप्लीट करा दिए हैं रेशियो में, ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड, सभी स्टूडेंट एकदम सही है। बीस बत्तीस आ रहे हैं। अभी देखिए ये क्या रहा दोस्तों, मेथड वन। क्या रहा दोस्तों, मेथड वन। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट सीख गए होंगे। यहां पे एक बार और समझा देते हैं, दो भाइयों की दोस्तों क्या है, आयु का अनुपात है फाइव एट, ठीक है, रेशियो है फाइव इज टू एट, और उनकी आयु में अंतर क्या है, बारह वर्ष है। उनकी आयु ज्ञात करें तो उनकी आयु मान लिए दोस्तों ये फाइव और एट का रेशियो है, तो ये फाइव एक्स वर्ष का है, ये एट एक्स वर्ष का है। अंतर दिया है मतलब eight x minus five x बराबर बारह, तो एक्स बराबर क्या आ गया, चार। तो बस चार पच्चे बीस, चार बट्टे बत्तीस, बीस बत्तीस उम्र हो गई। आप चाहें तो दोस्तों यहाँ पे देख भी सकते हैं, बीस बीस और बत्तीस का अंतर क्या होगा, बत्तीस में से बीस घटाएंगे बारह वर्ष का होगा। आप चाहें तो यहाँ पे चेक भी कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं समझ गए हैं, बहुत अच्छे, ध्यान दीजिए। अब चलिए सेकंड मेथड देखिए। सेकंड मेथड बिना एक्स और वाई माने भी आप सॉल्व कर सकते हैं। दो भाई हैं दोस्तों, एक फर्स्ट है और एक कौन है दोस्तों, सेकंड है। रेशियो क्या है दोस्तों, फाइव इज टू एट का है और उनकी आयु में अंतर क्या है, बारह। रेशियो में दोस्तों अंतर कितना है, आठ में से पांच कम करेंगे, रेशियो कितना अंतर है, तीन। तो तीन रेशियो बराबर दोस्तों क्या है, बारह वर्ष का। आयु में अंतर क्या है, बारह वर्ष, रेशियो में अंतर क्या है, तीन वर्ष। सीखिए, रेशियो से भी सॉल्व करना सीखिए, बिना एक्स माने सॉल्व कर सकते हैं। तो एक रेशियो बराबर दोस्तों क्या होगा बताइएगा, एक रेशियो बराबर क्या होगा, बारह बटा तीन यानी कि चार वर्ष। एक रेशियो बराबर चार वर्ष, तो इसका उम्र क्या हो जाएगा, पांच रेशियो बराबर बताइएगा, पांच रेशियो बराबर क्या होगा, चार पच्चे बीस, आठ रेशियो बराबर चार बटे बत्तीस, बीस वर्ष और बत्तीस वर्ष उम्र आ जाएगी। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? पहला सही हो जाएगा। आप चाहें तो दोस्तों डायरेक्ट रेशियो से भी कर सकते हैं। ये आपका रहा दोस्तों मेथड टू, सेकंड मेथड रहा, ठीक है। सीखिए सभी स्टूडेंट, सीखिए, समझने का प्रयास करिए। हाँ, अभी हम आपको एक और तरीका बता रहे हैं। <laughs> हाँ, बहुत सारे तरीका बताएंगे, प्रश्न आपका एग्जाम में एक भी छूट नहीं सकता है, ध्यान दीजिए। बस आपके अंदर सीखने का, हाँ सीखने का प्रयास होना चाहिए। आप सभी स्टूडेंट सीखिए। क्या था? फाइव एट, फाइव एट, तो रेशियो में अंतर कितना है दोस्तों? तीन वर्ष, और उनकी आयु में अंतर क्या है दोस्तों? बारह वर्ष। तो कह सकते हैं तीन रेशियो बराबर बारह, तो एक रेशियो बराबर चार, तो पांच रेशियो बराबर बीस, आठ रेशियो बराबर बत्तीस, बीस बत्तीस होगा। हाँ, अभी एक और तरीका बता रहे हैं, उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट ये समझ गए होंगे। हाँ एकदम सही, जितने भी स्टूडेंट ये समझ गए अच्छी बात है। मेथड टू सीख गए। हाँ देखिए, बहुत अच्छे, एकदम सही, सभी स्टूडेंट समझ रहे हैं, अच्छी बात। चलिए एक और मेथड देखिए। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन अभी ना बोलिए, ध्यान दीजिए, पहले तरीका सीख लीजिए कैसे कैसे हम प्रश्नों को सॉल्व कर सकते हैं। एक तरीका एक्स वाला बता के नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाएंगे, एक्स मान के ही आप सॉल्व करते रह जाएंगे और परीक्षा में ज्यादा टाइम लगेगा। तो सीखिए, तरीका सीखिए, कितने तरीका से हम प्रश्नों को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। एक और तरीका देखिए, अगला देखिए तरीका है दोस्तों तीसरा, मेथड थ्री, ठीक है। मेथड थ्री क्या है दोस्तों? Go through option, go through option, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट। मेथड थ्री क्या है? गो थ्रू ऑप्शन। हम ऑप्शन से सॉल्व करेंगे। देखिए कह रहा है दो भाइयों की आयु का अनुपात क्या है? फाइव is to eight है, ये बीस बत्तीस है, तो रेशियो क्या होगा? ध्यान दीजिएगा, पहले देखिए बीस और बत्तीस है, रेशियो क्या होगा? चार पच्चे बीस, चार बटे बत्तीस, फाइव इज टू एट हो रहा है, ठीक है। अब देखिए कह रहा है उनकी आयु में अंतर बारह वर्ष है, बीस और बारह, ध्यान दीजिए बीस और बत्तीस में अंतर क्या होगा, यानी कि बत्तीस माइनस बीस बराबर क्या होगा दोस्तों? बारह वर्ष। यानी ऑप्शन नंबर ए दोस्तों पूरे कंडीशन को सेटिस्फाइड कर रहा है, तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा? ध्यान दीजिएगा, हाँ ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। आप चाहे तो ऑप्शन से भी कर सकते हैं। अब किसी में भी देखेंगे दोस्तों फाइव इज टू एट नहीं आएगा, किसी को भी कटा के देखेंगे फाइव इज टू एट का रेशियो नहीं आएगा। किस रेशियो से आ रहा है दोस्तों, किस ऑप्शन से आ रहा है? इसमें चार पच्चे बीस, चार अट्ठे बत्तीस, फाइव इज टू एट आ रहा है। अंतर देखेंगे बीस बत्तीस का क्या होगा? बारह, बत्तीस में से बीस घटाएंगे बारह आ रहा है। यानी पहला जो ऑप्शन है दोस्तों पूरे कंडीशन को सेटिस्फाइड कर रहा है। उनकी आयु ज्ञात करें तो उनकी आयु बीस और बत्तीस होगी। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट तीसरा मेथड भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। हाँ, ये आपका क्या रहा? तीसरा मेथड रहा, ठीक है। सीखिए, समझिए, समझने का प्रयास करिए।
बहुत अच्छा लगेगा आप लोगों को। अगर सीख जाएंगे तो प्रश्नों को दोस्तों बिना पेन उठाए भी सॉल्व करने लगेंगे, ठीक है। हाँ, जब आप सीख जाएंगे तो बिना पेन उठाए भी देखेंगे बीस बत्तीस क्या हो रहा है दोस्तों, बारह वर्ष हो रहा है, और four is to five is to क्या हो रहा है, एट भी हो रहा है। पहला ऑप्शन सही, बिना देखे, हाँ, बिना सोचे समझे, बिना तरीका लगाए डायरेक्ट आंसर भी आप दे सकते हैं। चाहे तो यहाँ पे तीन रेशियो बराबर बारह, तो एक रेशियो बराबर चार, चार पच्चे बीस, चार बटे बत्तीस, आप डायरेक्ट वहां से भी आंसर दे सकते हैं। एकदम सही, वेरी गुड, सभी स्टूडेंट समझ गए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए, इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए, क्वेश्चन नंबर दूसरा है, यदि P की वर्तमान आयु 15 वर्ष है और 6 वर्ष बाद Q की आयु 26 वर्ष हो जाएगी तो इन दोनों की वर्तमान आयु का अनुपात क्या है। ध्यान दीजिए, क्वेश्चन आप समझिएगा, इंपॉर्टेंट टाइप का क्वेश्चन है। दो लोग हैं दोस्तों, एक है P और एक कौन है, Q। ध्यान दीजिएगा, P की वर्तमान आयु, P की वर्तमान आयु क्या है दोस्तों, 15 वर्ष है। छह वर्ष बाद Q की आयु क्या होगी दोस्तों, 26 होगी। तो ध्यान दीजिए यहां पे हम क्या लिखे हैं, वर्तमान, ध्यान दीजिए वर्तमान, और छह वर्ष बाद, सभी स्टूडेंट ध्यान देंगे, देखिएगा अभी समझा देंगे तो लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हाँ, छह वर्ष बाद क्या हो जाएगी P की, पंद्रह में छह जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा बताइएगा, पंद्रह छह इक्कीस हो जाएगा, ध्यान दीजिए। और Q की दोस्तों छह वर्ष बाद ही दिया है, ध्यान दीजिएगा, छह वर्ष बाद Q की छब्बीस होगी, Q की छह वर्ष बाद क्या होगी, छब्बीस। तो देखिए इक्कीस में से दोस्तों पंद्रह घटाएंगे, छह वर्ष बाद है ना, और इसका छह वर्ष पहले क्या रहा होगा दोस्तों, छह घटाएंगे Q का बीस। हाँ, यहां तक तो आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे, समझिएगा। यहां पे दोस्तों, यहां पे समझिए, यहां पे क्या बोल रहा है दोस्तों, आगे देखिए, तो इन दोनों की वर्तमान आयु का अनुपात क्या है, वर्तमान आयु क्या है दोस्तों, पंद्रह बीस है, ध्यान दीजिएगा। P और Q की वर्तमान आयु क्या है दोस्तों, पंद्रह और बीस का रेशियो है, तो पांच तिहाई पंद्रह, पांच चौको बीस, थ्री is to four. हाँ, किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर डी में। तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। सभी स्टूडेंट समझिए, ये छह वर्ष बाद दिया है तो वर्तमान में क्या होगा, छह वर्ष माइनस कर लीजिए। अगर ये छह वर्ष बाद का रेशियो पूछता तो इक्कीस छब्बीस का रेशियो होता। हाँ ध्यान दीजिए, अगर छह वर्ष बाद का पूछता तो क्या होता है, इक्कीस छब्बीस का होता, ठीक है। लेकिन ये पूछा क्या है, वर्तमान, तो वर्तमान में पंद्रह बीस का है, तो पांच तिहाई पंद्रह, पांच चौको बीस, three is to four, option number D. Option number D जितने भी स्टूडेंट का आ रहा है थ्री is to four, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। हाँ एकदम सही, सभी स्टूडेंट सही हैं, बहुत अच्छे, वेरी गुड। हाँ, समझने का प्रयास करिए, इसमें ज्यादा कुछ समझने वाली नहीं बात है। यहाँ लिख रहा है दोस्तों, पी की वर्तमान आयु पंद्रह वर्ष और छह वर्ष बाद क्यू की आयु क्या होगी दोस्तों, छब्बीस होगी। छह वर्ष बाद, तो वर्तमान में क्या रहा होगा दोस्तों बताइए, वर्तमान में क्या होगा? छह वर्ष बाद अगर आप छब्बीस वर्ष गए होंगे तो वर्तमान में कि, कितने होंगे? वर्तमान में आपकी आयु क्या है? छब्बीस में से छह घटाइए बीस, यही तो है, और इसी का रेशियो पूछ रहा है, तो डायरेक्ट आंसर देना है, इसमें कुछ है ही नहीं। हाँ, इस प्रश्न में कुछ भी नहीं है, समझ गए, बहुत अच्छी बात, ठीक है, ध्यान दीजिए। हाँ, इसमें लिखने की भी कोई जरूरत नहीं थी। P और Q दोस्तों दो ही लोग थे ना, ये क्या है पंद्रह वर्ष है, ये छह वर्ष बाद दोस्तों ध्यान दीजिएगा Q छब्बीस होगा, तो वर्तमान में क्या रहा होगा दोस्तों बीस, और यही रेशियो पूछ रहा है, पांच तीन पंद्रह, पांच चौको बीस, three two four, option number D. बस यही पूछ रहा है, थोड़ा सा घटाना तो सीखिए, छह वर्ष घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, छब्बीस में से छह बीस, एकदम सही, सभी स्टूडेंट सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखिएगा। हाँ, इस क्वेश्चन को देखिए, अभी हम आपको Short Trick भी बताएंगे प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए, ठीक है। प्रश्नों को पहले समझिए। देखिए, जे और के के वर्तमान आयु का अनुपात ग्यारह अनुपात छह है, यानी इलेवन इज टू सिक्स है। पांच वर्ष के पश्चात उनकी आयु का अनुपात ट्वेल्व इज टू सेवन हो जाएगा। के की वर्तमान आयु क्या है? ध्यान दीजिए, के की वर्तमान आयु पूछ रहा है, ध्यान दीजिए। दो लोग हैं दोस्तों, कोई कितने लोग हैं? जे और के, एक जे है एक के है। जे और के की वर्तमान आयु क्या है दोस्तों? ग्यारह छह है, तो ये ग्यारह एक्स वर्ष का है और ये दोस्तों सिक्स एक्स वर्ष का है, ठीक है। अब देखिए ग्यारह एक्स बटा में क्या होगा दोस्तों, सिक्स एक्स। कितने वर्ष बाद पश्चात बोल रहा है? पांच वर्ष, तो प्लस फाइव इसमें भी करेंगे, प्लस फाइव। रेशियो क्या हो जा रहा है दोस्तों? ट्वेल्व इज टू सेवन हो जा रहा है। कितना हो रहा है दोस्तों? ट्वेल्व इज टू सेवन, यानी कि बारह बट्टे सात। सभी स्टूडेंट देखिए, हाँ सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करिए, समझ में आएगा। अब देखिए ज्यादा कुछ नहीं, तिरिया गुणा बताए हैं, ग्यारह सते ग्यारह सते दोस्तों सतहत्तर, ध्यान दीजिएगा, ग्यारह सते सतहत्तर एक्स प्लस सात पचे पैंतीस बराबर दोस्तों क्या होगा, बारह छह के दोस्तों बहत्तर एक्स प्लस बारह पचे साठ, ठीक है। अब देखिए बहत्तर एक्स है, इधर आएगा माइनस में हो जाएगा, सतहत्तर में से बहत्तर जाएगा तो क्या होगा, फाइव एक्स हो जाएगा। समझिएगा, पैंतीस प्लस में है, उधर जाएगा तो क्या होगा, माइनस में हो जाएगा, ठीक है। तो साठ में से पैंतीस जाएगा क्या होगा, पच्चीस होगा। डायरेक्ट लिख रहे हैं इतना इतना आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे, क्योंकि इतना हम आप लोगों को इतने दिन से करा रहे हैं, ये सारी चीजें आप सीख रहे होंगे। तो x बराबर क्या होगा दोस्तों, फाइव इंटू एक्स है, x इधर है गुने में है, ध्यान दीजिएगा, पांच गुने में पांच क्या होगा, उधर जाएगा, तो पच्चीस बटा पांच मतलब क्या हो जाएगा, पांच पच्चे पच्चीस।
X बराबर क्या होगा? पांच। अब देखिए ज्यादा कुछ करने की इसमें अब जरूरत ही नहीं है। पूछ क्या रहा है दोस्तों, के की वर्तमान आयु क्या है? के की वर्तमान आयु क्या है दोस्तों? सिक्स एक्स है, ध्यान दीजिएगा। तो छह गुने ग्यारह मतलब ग्यारह छह के छाछठ वर्ष। किस ऑप्शन में है? ध्यान दीजिए, हाँ कहीं पे गलत हो रहा है। क्या आया है? X बराबर क्या आया है दोस्तों? X बराबर पांच आया है। हाँ ध्यान दीजिए, ग्यारह नहीं आया है, यहाँ पे छह है ना, छह गुने क्या होगा? पांच, तो छह पच्चे क्या होगा? तीस। तीस वर्ष किस ऑप्शन में है? ऑप्शन नंबर देखिए किसमें है, हाँ ऑप्शन नंबर पहले में, एकदम सही, वेरी गुड। जितने भी स्टूडेंट का तीस वर्ष आया, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही हैं। अगर हमसे के का पूछता तो क्या बताते दोस्तों? ग्यारह है और गुने क्या होगा दोस्तों? पांच। ध्यान दीजिएगा, ग्यारह गुने पांच ये क्या हो जाता? पचपन वर्ष। किसका पूछता? जे का पूछता तो, लेकिन हमसे पूछा क्या है? के का। ध्यान दीजिएगा के का, तो के का वर्तमान आयु सिक्स एक्स माने थे ना, सिक्स एक्स, सिक्स एक्स वर्ष, तो छह गुने पांच, छह पच्चीस तीस, वेरी गुड, हाँ वेरी गुड, एकदम सही। जितने भी स्टूडेंट का तीस वर्ष आंसर आ रहा है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। हाँ पैंतीस नहीं होगा, तीस वर्ष होगा। समझने का प्रयास करिए तभी समझ में आएगा। हाँ जे का पूछता तो छह से इसमें गुना कर देते पचपन, लेकिन पूछा क्या है? के का वर्तमान आयु। वेरी गुड, एकदम सही, सभी स्टूडेंट सही है। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे प्रश्नों को और आप सभी स्टूडेंट सीख रहे होंगे। हाँ एकदम सही। अभी देखिए एक और तरीका हम आपको बता रहे हैं, हाँ एक और तरीका बता रहे हैं, आप इसे नोट कर लीजिएगा। ये आपका दोस्तों क्या रहा? हाँ मेथड वन रहा, ठीक है, ये मेथड वन रहा। अब मेथड टू देखिए, हाँ मेथड टू देखिए, दूसरा तरीका देखिए। जे और के कितने लोग हैं दोस्तों? जे और के, इनकी आयु का रेशियो क्या दिया है? इलेवन is to six दिया है, ठीक है। पांच वर्ष के पश्चात दोस्तों उनकी आयु का अनुपात क्या होगा? ट्वेल्व is to seven. कितने वर्ष बाद दोस्तों? बारह सात हो रहा है, पांच वर्ष। रेशियो में देखिए, अभी हम बताए ना, रेशियो में ग्यारह से बारह हो रहा है और दोस्तों क्या हो रहा है? छह से सात हो रहा है। ध्यान दीजिएगा, हाँ यहां पे आप सभी स्टूडेंट सीखेंगे। ग्यारह से बारह हो रहा है, छह से सात हो रहा है, दोनों तरफ एक रेशियो बढ़ रहा है और दोनों का उम्र क्या हो रहा है? पांच वर्ष बाद हो रहा है। यानी इस अगर ऐसे आए तो हम बोल सकते हैं दोस्तों एक रेशियो बराबर पांच वर्ष। क्या बोल सकते हैं? एक रेशियो बराबर पांच वर्ष। हमसे पूछा क्या है दोस्तों? के की वर्तमान आयु, तो के की रेशियो क्या है? छह, तो छह रेशियो बराबर क्या होगा दोस्तों बताइएगा? पांच गुने छह मतलब क्या? तीस वर्ष। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका पहला।
अगर पूछता जे की जे की रेशियो क्या है? ग्यारह वर्ष, तो पांच गुने क्या होता है? ग्यारह। ध्यान दीजिएगा, तो क्या हो जाता है? ग्यारह पच्चे पचपन। ये देखिए ये क्या आया है? जे का आया है, ठीक है। हाँ समझिएगा, ये क्या आया है? के का, ये के का है और ये क्या है दोस्तों? ध्यान दीजिएगा, ये जे का है। ध्यान दीजिए, के और जे में कंफ्यूज ना होइएगा। के का पूछा है तो छह है, तो छह रेशियो की वैल्यू बताएंगे। हाँ एकदम सही, सभी स्टूडेंट एकदम सही है। देखिए समझने का प्रयास करिए, कुछ नहीं है। 11 से 12, 6 से 7, रेशियो कितना बढ़ा? एक। उम्र कितना बढ़ रहा है? पांच वर्षों के बाद हो रहा है ना, तो एक रेशियो बराबर क्या हो रहा है? पांच वर्ष बढ़ रहा है ना, तो एक रेशियो बराबर पांच वर्ष, तो छह रेशियो बराबर छह पच्चीस तीस वर्ष। बस ज्यादा कुछ नहीं करना है, डायरेक्ट आंसर है। हाँ एकदम सही, वेरी गुड, एकदम सही, सभी स्टूडेंट एकदम सही है, जितने भी स्टूडेंट का तीस वर्ष आंसर आ रहा है। यहां पे आप सभी स्टूडेंट सीखिए, ये तरीका सीखिए। हाँ ये जो मेथड टू है, ध्यान दीजिएगा, देखिए एक बार और समझाते हैं। जो मेथड टू है काफी इंपॉर्टेंट है। देखिए दो लोग हैं, जे हैं के हैं, ठीक है, जे और के हैं। यहां पे इनकी वर्तमान आयु का अनुपात क्या दिया है? इलेवन is to six दिया है। पांच वर्ष के बाद क्या हो रहा है दोस्तों? अनुपात twelve is to seven, twelve is to seven हो रहा है। कब हो रहा है? पांच वर्ष के बाद। ध्यान दीजिएगा, ग्यारह से रेशियो क्या हुआ? बारह, छह से रेशियो क्या हुआ? सात, रेशियो दोनों तरफ क्या बढ़ रहा है? एक, और उम्र क्या हो रहा है? पांच वर्ष हो रहा है। तो एक रेशियो बराबर दोस्तों पांच वर्ष। पूछ रहा है के की वर्तमान आयु, के की वर्तमान रेशियो क्या है? छह, तो छह रेशियो बराबर क्या होगा दोस्तों? एक रेशियो बराबर पांच, तो छह रेशियो बराबर छह पच्चीस तीस वर्ष। हाँ ये तरीका सीखिए, ये तरीका इंपॉर्टेंट है, ये सीखेंगे तो आपको पेन उठाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, डायरेक्ट आंसर देंगे। वेरी गुड, उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे। हाँ एकदम सही, सभी स्टूडेंट समझ रहे हैं, अच्छी बात है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आप चल रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर ध्यान दीजिए। अगला क्वेश्चन देखिए, पढ़ने का प्रश्न को प्रयास करिए, प्रश्नों को पढ़ने का भी प्रयास करिए, तब आंसर आएगा। क्या कह रहा है? एक्स और वाई की वर्तमान आयु का अनुपात फाइव is to four है। अब से तीन वर्ष बाद इनकी आयु का अनुपात इलेवन is to nine हो जाएगा। वाई की वर्तमान आयु कितनी है? ध्यान दीजिएगा, यहां पे क्या बोल रहा है दोस्तों, एक्स और वाई की वर्तमान आयु का अनुपात क्या है? फाइव is to four है। ध्यान दीजिएगा, एक्स और वाई, ध्यान दीजिए, एक एक्स है, इसका दोस्तों उम्र क्या होगा? फाइव एक्स, फाइव एक्स वर्ष। वाई दोस्तों रेशियो क्या है? फोर है ना, तो ये फोर एक्स वर्ष का है, ठीक है। अब देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, फाइव एक्स तीन वर्ष के बाद कह रहा है फाइव एक्स प्लस थ्री बटा में फोर एक्स प्लस थ्री, तीन वर्ष के बाद क्या हो रहा है, इनकी आयु का अनुपात इलेवन is to nine हो रहा है, यानी ग्यारह बटे नौ, नौ पच्चे पैंतालीस एक्स प्लस नौ त्री सत्ताईस बराबर ग्यारह चौक चौवालीस एक्स, समझने का प्रयास करिएगा, प्लस ग्यारह तिया तैतीस, चौवालीस एक्स उधर है प्लस में है, इधर आएगा माइनस में होगा, पैंतालीस एक्स में से चौवालीस एक्स माइनस हो जाएगा तो क्या होगा एक्स, सत्ताईस प्लस में उधर जाएगा माइनस में हो जाएगा, घट जाएगा तो क्या हो जाएगा छह, तैतीस में से सत्ताईस या छह, एक्स बराबर क्या आ गया छह। अब किसका उम्र पूछ रहा है दोस्तों, वाई की वर्तमान उम्र पूछ रहा है, तो वाई का रेशियो क्या है फोर एक्स है, फोर एक्स ही है ना, तो चार गुने क्या करेंगे छह, चौबीस वर्ष, यही आपका आंसर होगा। किस ऑप्शन में है? ऑप्शन नंबर डी में है। हाँ, option number D, very good. जितने भी स्टूडेंट का आ रहा है ध्यान दीजिएगा, जितने भी स्टूडेंट का 24 वर्ष आंसर है आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। एक्स का बताइए कितना होगा? हाँ, एक्स का कितना होगा? अगर ये 24 वर्ष का है तो ये कितने वर्ष का होगा? हाँ वेरी गुड, बहुत अच्छे, एकदम सही, सभी स्टूडेंट सही है। इसका क्या हो जाएगा 30 वर्ष, क्योंकि आपको करना क्या है पांच एक्स का मान क्या है छह, तो पांच गुने छह मतलब 30 वर्ष। लेकिन हमसे पूछा क्या है, वाई की पूछा है, तो इसलिए आंसर देंगे 24 इयर्स, 26 वर्ष। समझ रहे हैं? एक्स मान के भी आप सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड, सभी स्टूडेंट सही है, जितने भी स्टूडेंट 24 और 30 वर्ष आंसर दिए। लेकिन प्रश्न में हमसे पूछा क्या है, वाई की वर्तमान आयु, तो वाई की हो जाएगी 24, इसका आंसर देंगे। अगर एक्स की पूछता तो हम क्या बोलते, 30 बोलते। सभी स्टूडेंट सही हैं, बहुत अच्छे। चलिए आगे देखते हैं, देखिएगा एक और तरीका हम आप लोगों को बता दें, ध्यान दीजिए। दो लोग थे ना दोस्तों, एक्स और वाई, यही थे ना। रेशियो क्या है दोस्तों, फाइव इज टू क्या है, ध्यान दीजिए, फाइव इज टू फोर है। और तीन वर्ष बाद दोस्तों क्या हो रहा है, ध्यान दीजिएगा, तीन वर्ष बाद इनकी आयु का अनुपात इलेवन इज टू नाइन हो रहा है। हाँ क्या हो रहा है, इलेवन इज टू नाइन हो रहा है। ये तरीका ध्यान दीजिए, ये तरीका सीखिए पहले, ये वाला भी तरीका सीखिए, क्वेश्चन पहले देखिए, ये वाला तरीका सीखिए, ज्यादा कुछ नहीं करना है। हाँ यहां पे देखिए करना क्या है, करना क्या है, सीखना है आप लोगों को। देखिए यहाँ पे पांच से ग्यारह हो रहा है, और ध्यान दीजिएगा अभी हम यहाँ पे सीखेंगे तभी समझ में आएगा। ध्यान दीजिए, पांच से ग्यारह हो रहा है, इधर छह हो रहा है, चार से नौ हो रहा है, इधर पांच हो रहा है, ध्यान दीजिएगा। और तीन वर्ष बाद हो रहा है, इधर छह और पांच, तो क्या हम पिछले वाला तरीका लगा सकते हैं? डायरेक्ट हम बोल सकते हैं, इसमें क्या बोलेंगे, छह रेशियो बराबर तीन या पांच रेशियो बराबर तीन, क्या बोलेंगे? सभी स्टूडेंट सीखिए। हाँ पहले यहां पे सीखने का प्रयास करेंगे तभी समझ में आएगा, ध्यान दीजिए। तो ये तरीका यहां पे नहीं लगेगा, देखिएगा अभी हम आपको सिखा रहे हैं, सीखेंगे तो अभी समझ में आएगा। क्या दिया है दोस्तों, फाइव इज टू फोर दिया है, और तीन वर्ष बाद क्या हो रहा है, इलेवन इज टू नाइन हो रहा है। तो रेशियो दोनों तरफ क्या है, बराबर नहीं हो रहा है। तो रेशियो बराबर करने के लिए क्या करेंगे, ध्यान दीजिएगा, इन दोनों का अंतर क्या है दोस्तों, दो है, तो ऊपर दो से गुना करेंगे। इसका अंतर क्या है, एक, नीचे एक से गुना करेंगे, एक से गुना करेंगे तो क्या होगा, एक ही रह जाएगा। अगर ऊपर दो से गुना कर रहे हैं, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट सीखने का प्रयास करिए। यहाँ पे देखिए ग्यारह और नौ का अंतर क्या है, दो, तो ऊपर भी दो से दोनों में हम गुना कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा दोस्तों, आपका आठ हो जाएगा। सीखिए सभी student, ten is to eight, ten is to eight का मतलब क्या है, फाइव is to four ही है। तो अब देखिए रेशियो क्या हो रहा है, दस से ग्यारह हो रहा है, आठ से नौ हो रहा है। सीखिएगा, दोनों तरफ क्या हो रहा है, ध्यान दीजिए, हाँ दोनों तरफ क्या हो रहा है, रेशियो बराबर हो रहा है एक। तो कह सकते हैं दोस्तों एक रेशियो बराबर तीन वर्ष। पूछ क्या रहा है दोस्तों, पूछ रहा है हम लोगों से y की वर्तमान आयु पूछ रहा है। तो y की अब वर्तमान रेशियो क्या हो गई है, आठ हो गई है। तो आठ रेशियो बराबर दोस्तों क्या होगा, आठ तरीके चौबीस वर्ष। हाँ ये तरीका सीखिए, ठीक है। हाँ अगर x की पूछता तो क्या बोलते, दस, दस रेशियो बराबर क्या होता है, एक रेशियो बराबर तीन वर्ष, तो दस रेशियो बराबर तीस वर्ष। हाँ वेरी गुड। ऊपर गुने दो करेंगे क्योंकि इसका अंतर क्या था, दो था, इसका अंतर एक है तो नीचे एक से, एक से अंतर करने का कोई मतलब नहीं। वेरी गुड, एकदम सही। कुछ स्टूडेंट बहुत अच्छे हैं जो बता भी रहे हैं कि ऊपर दो से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। हाँ रेशियो को बैलेंस करना अगर सीख गए तो डायरेक्ट आंसर देंगे। हाँ ठीक है, तो जब रेशियो यहां यहां बराबर ना हो तो आपको बैलेंस करना है, ठीक है। ऊपर नीचे अंतर देख के गुना करना है, नीचे दो का अंतर आ रहा था तो ऊपर दो से गुना कर दिया, ठीक है, बैलेंस हो गया। हाँ एकदम सही तरीका सीखिए। तो प्रेजेंट में ये ratio ten is to eight आ गया है, तो हम एट पे वैल्यू बताएंगे ट्वेंटी फोर ईयर्स, ठीक है, एकदम सही, सभी स्टूडेंट एकदम सही है। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट सीख रहे हैं। हाँ सीखने का प्रयास जरूर करिए, मन में सीखने का प्रयास होना चाहिए। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, तरीका सब सीख जाएंगे आप लोग। क्वेश्चन नंबर फाइव, एक्स और वाई की वर्तमान आयु का अनुपात थ्री is to four है। पांच साल पहले इनकी आयु का अनुपात फाइव is to seven था, तो वाई की वर्तमान आयु क्या है? ध्यान दीजिए, एक्स वाई मान के तो आप सॉल्व कर सकते हैं, यानी कि ध्यान दीजिएगा वर्तमान ये थ्री एक्स वर्ष का है और ये क्या है दोस्तों, फोर एक्स वर्ष का है। और यहाँ पे क्या बोला है, पांच साल पहले बोल रहा है, यानी कि थ्री एक्स माइनस फाइव बटा में फोर एक्स माइनस फाइव। पांच साल पहले इनकी आयु का अनुपात क्या था, फाइव इज टू सेवन, मतलब फाइव बाई सेवन। इससे कर सकते हैं, इतना कर दिए तो आप इस सभी स्टूडेंट कर सकते हैं। चलिए नहीं कर सकते हैं कोई बात नहीं, सिखाते हैं। सात तरीके इक्कीस एक्स माइनस सात पच्चे पैंतीस, चार पच्चे बीस एक्स माइनस पांच पच्चे पच्चीस। ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, बीस एक्स इधर आएगा तो इक्कीस एक्स में से घट जाएगा, इक्कीस एक्स में से बीस एक्स जा तो एक्स हो जाएगा, और पैंतीस उधर जाएगा प्लस में हो जाएगा, माइनस पच्चीस है तो एक्स बराबर क्या होगा, दस हो जाएगा। हाँ ये माइनस का है प्लस का हो जाएगा, इधर माइनस ही है तो पैंतीस में से पच्चीस जा दस, वेरी गुड एकदम सही। एक्स बराबर क्या आ गया, दस आ गया। हम लोगों से पूछ क्या रहा है दोस्तों, y की वर्तमान आयु। ध्यान दीजिएगा, y की वर्तमान आयु क्या है दोस्तों, फोर एक्स है। ये y की क्या है दोस्तों, फोर एक्स ही है ना, तो ध्यान दीजिएगा चार गुने दस मतलब चालीस वर्ष। हाँ एकदम सही, बहुत अच्छे, वेरी गुड। चालीस वर्ष जितने भी स्टूडेंट का आंसर आया है आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। हाँ अभी हम आपको सेकंड तरीका बताएंगे, पहले ये बताइए चालीस वर्ष आया कि नहीं। हाँ वेरी गुड, चालीस वर्ष एकदम सही। हाँ ये y क्या आ गया, और इसका क्या माने थे दोस्तों, x का। अगर x का बोले तो ये क्या था, थ्री एक्स था, तो क्या हो जाएगा तीन गुने दस मतलब तीस वर्ष। लेकिन हम लोगों से पूछा क्या था दोस्तों, y का। क्या पूछा था, y की वर्तमान आयु। तो वर्तमान आयु y की क्या थी, फोर एक्स थी, तो चालीस वर्ष हो गया, यानी ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। हाँ और x की पूछा होता तो थ्री एक्स तीस वर्ष देते। वेरी गुड, सभी स्टूडेंट सही है, जितने भी स्टूडेंट का आंसर आ रहा है चालीस वर्ष तीस वर्ष, वेरी गुड, एकदम सही, सभी स्टूडेंट सही है। हाँ बहुत अच्छे, समझने का प्रयास करिए, सारे क्वेश्चन समझ में आएंगे, ठीक है। हाँ हाँ एक बार देख लीजिए सभी स्टूडेंट, नोट कर लीजिए, नोट करिए। हाँ ध्यान दीजिए। चलिए एक और तरीका बताते हैं। ये आपका क्या रहा दोस्तों, ये आपका मेथड वन रहा, ठीक है। मेथड टू सीखिए, ध्यान दीजिए। अब आप सीखिए दोस्तों मेथड टू, ध्यान दीजिए। दो लोग हैं दोस्तों, एक है एक्स दूसरा है वाई, ठीक है। वर्तमान आयु का अनुपात क्या है, थ्री is to four है। पांच साल बाद क्या हो रहा है, इनकी आयु का रेशियो फाइव is to seven हो रहा है। तीन से पांच हो रहा है, चार से सात हो रहा है, इधर दो हो रहा है, इधर तीन हो रहा है। ध्यान दीजिए, उम्र तो पांच ही साल बढ़ रहा है, रेशियो में क्या हो रहा है, ध्यान दीजिए, रेशियो में डिफरेंस हो रहा है, इधर दो इधर तीन, तो प्रश्न ऐसे सॉल्व होगा नहीं होगा। ध्यान दीजिए, प्रश्न ऐसे सॉल्व होगा नहीं होगा, तो क्या करना पड़ेगा, रेशियो को बैलेंस करना अभी हम आप लोगों को सिखाए। देखिए अभी सीखिए, थ्री is to क्या है दोस्तों, फोर है। पांच साल बाद क्या हो रहा है, फाइव इज टू, समझने का प्रयास करिए, पांच साल बाद क्या हो रहा है, फाइव इज टू सेवन हो रहा है। तो ध्यान दीजिए इधर क्या है अंतर, ध्यान दीजिएगा, अंतर पांच से सात हो रहा है, दो का हो रहा है ना, ऊपर क्या करेंगे, दो से गुना कर लेंगे। ध्यान दीजिएगा इधर अंतर क्या हो रहा है, तीन चार, यानी एक है, तो नीचे एक से गुना करने का कोई मतलब नहीं, एक से पांच में गुना करेंगे पांच ही होगा, सात में गुना करेंगे सात ही होगा, तो तीन गुना के छह। ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, अभी समझ में आप लोगों को आएगा। हाँ यहां पे देखिए सभी स्टूडेंट, हाँ समझने का प्रयास करिए।
समझ में आ रहा है? ठीक है, हाँ, तो इधर क्या हो जाएगा, चार दुना के आठ। ये तरीका सीखिए, हाँ कई स्टूडेंट को नहीं पता चल रहा है, ध्यान दीजिए। तो यहां से अंतर क्या हो रहा है, दो का, तो ऊपर दो से गुना कर दिए तो तीन दुना के छह, चार दुना के आठ। ये जो नया रेशियो आ गया है यह सिक्स इज टू एट है, और सिक्स इज टू एट का मतलब क्या होता है, दो तिहाई छह, दो चौका आठ, थ्री इज टू फोर ही है। अब देखिए यानी छह से दोस्तों ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, छह से क्या हो रहा है, यहां पे पांच साल पहले दिया है, यहीं पे कंफ्यूज हो रहे होंगे कई स्टूडेंट। पांच साल पहले है, छह से दोस्तों क्या हो रहा है, पांच हो रहा है, आठ से क्या हो रहा है, सात हो रहा है। रेशियो कम कितना हो रहा है, एक कम हो रहा है, इधर भी एक कम हो रहा है, बैलेंस हो गया। यहां पे बहुत से स्टूडेंट ये देखिए क्या लिखा है, पांच साल पहले लिखा है, तो पांच साल पहले मतलब क्या हो रहा है, एक रेशियो कम हो रहा है, पहले मतलब माइनस हो रहा है, तो कह सकते हैं दोस्तों एक रेशियो बराबर पांच वर्ष। पूछ क्या रहा है दोस्तों, y की वर्तमान आयु, तो y की वर्तमान आयु क्या है दोस्तों, अब ये आठ रेशियो में है, तो आठ रेशियो बराबर क्या होगा, पांच बटे चालीस वर्ष। हाँ, रेशियो को बैलेंस करना सीखिए, ज्यादा कुछ नहीं। पांच और सात का अंतर क्या है, दो, दो से बस गुना कर दीजिए, ऊपर अंतर एक से नीचे वाले में, यानी नीचे वाले का अंतर ऊपर से गुना करते हैं, ऊपर वाले का अंतर नीचे से गुना करते हैं, ठीक है। नहीं भी आपको बैलेंस करने आ रहा है तो आप ये देखिए, तीन दुना के छह किए, चार दुना के आठ, अब क्या हो रहा है, छह से पांच, आठ से सात, एकदम सही, सभी स्टूडेंट एकदम सही है अगर समझ रहे। मेथड टू सीखिए, मेथड टू बहुत आसान है, ठीक है, ध्यान दीजिए। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन अगला देखिए, अगला क्वेश्चन आप लोग देखिए, ये देखिए question number six, question number six सभी स्टूडेंट पढ़ेंगे, ध्यान दीजिएगा। मीना और सीमा, ध्यान दीजिएगा कि वर्तमान आयु का अनुपात फोर इज टू थ्री है, छह वर्ष बाद मीना की आयु 26 वर्ष हो जाएगी। ध्यान दीजिए, सीमा की वर्तमान आयु कितनी है? आंसर आप लोग दीजिए, प्रश्न को सॉल्व करने का प्रयास करिए सभी स्टूडेंट। क्वेश्चन नंबर सिक्स आप सभी स्टूडेंट पढ़िए। देखिए कुछ नहीं करना है, दो लोग हैं दोस्तों, कौन कौन, डायरेक्ट सॉल्व करिए, मीना और सीमा। वर्तमान आयु का रेशियो क्या है, फोर इज टू थ्री है। छह वर्ष बाद दोस्तों मीना की आयु क्या हो रही है, छब्बीस हो रही है। ध्यान दीजिएगा, ये छह वर्ष बाद हो रही है क्या दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, छह वर्ष बाद, ध्यान दीजिए, छह वर्ष बाद, ध्यान दीजिएगा, छह वर्ष बाद क्या हो रही है, ये छब्बीस की हो रही है। तो वर्तमान में दोस्तों इसकी आयु क्या होगी, प्रेजेंट में इसकी आयु क्या होगी, छह कम करेंगे बीस वर्ष। सीखिए, समझिए, इसमें पूछा क्या है, सीमा की वर्तमान आयु। तो वर्तमान में दोस्तों रेशियो क्या है, चार, तो चार रेशियो बराबर बीस वर्ष।
तो एक रेशियो बराबर पांच वर्ष। पूछ क्या रहा है? सीमा, सीमा की पूछ रहे हैं ना, सीमा की रेशियो वर्तमान क्या है? तीन, तो तीन रेशियो बराबर क्या होगा? पांच तिहाई पंद्रह वर्ष। ऑप्शन नंबर क्या होगा? सी सही हो जाएगा। हाँ, आंसर जितने भी स्टूडेंट का पंद्रह आ रहा है, आप सभी स्टूडेंट सही है। बस थोड़ा सा समझना है, ज्यादा इसमें कुछ नहीं है। मीना है और सीमा है, मीना सीमा लिख दिए। वर्तमान आयु का अनुपात फोर इज टू थ्री है, फोर इज टू थ्री लिख दिए। छह वर्ष के क्या बोला है दोस्तों, बाद बोला है मीना की आयु छब्बीस होगी। छह वर्ष के बाद छब्बीस है तो वर्तमान में क्या होगी दोस्तों? बीस वर्ष होगी। और वर्तमान में रेशियो क्या है? फोर है, तो फोर रेशियो बराबर दोस्तों बीस, चार अंक बराबर बीस, तो एक बराबर पांच, ठीक है। तो पूछ क्या रहा है? सीमा यानी तीन, तीन रेशियो बराबर पंद्रह वर्ष, पंद्रह वर्ष आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। प्रश्न में कुछ भी नहीं है, प्रश्न में कुछ भी नहीं है, देखते ही आंसर देना है। हाँ, बिना आप दोस्तों सॉल्व किए आंसर दे सकते हैं। छह वर्ष के बाद छब्बीस हो रही है तो वर्तमान में क्या रहा होगा बताइएगा। यहां पे क्या बोला है? छह वर्ष बाद मीना की आयु, मीना का आयु दोस्तों क्या होगा? छब्बीस, वर्तमान में बीस, और वर्तमान में दोस्तों यहाँ पे मीना का रेशियो चार है, चार रेशियो बराबर बीस वर्ष, तो एक रेशियो बराबर पांच वर्ष, तो तीन रेशियो मतलब सीमा की आयु पंद्रह वर्ष, डायरेक्ट हो जाएगा। वेरी गुड, सभी स्टूडेंट उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट सीख रहे होंगे, सीखने का प्रयास करिए। हाँ एकदम सही, हाँ समझ में आया है सभी स्टूडेंट को, बहुत अच्छे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अच्छे से सीखिए, रेशियो वाला मेथड सीखिए दोस्तों, रेशियो वाला, रेशियो वाला अगर आप लोग सीख रहे हैं ना तो आप लोगों के लिए बहुत आसान हो जाएगा प्रश्न सॉल्व करना। चलिए ये देखिए तो क्वेश्चन नंबर सेवन, ए और बी की आयु का अनुपात थ्री टू टू है, दस वर्ष बाद उनकी आयु का योग क्या होगा दोस्तों? अस्सी होगा। उनकी वर्तमान आयु कितनी है? ध्यान दीजिए, डायरेक्ट आप कर सकते हैं। हाँ समझ में आ गया है पिछला क्वेश्चन, ठीक है, अच्छी बात है। क्वेश्चन पढ़िए, ए और बी की आयु का अनुपात थ्री टू टू है, दस वर्ष बाद उनकी आयु का योग अस्सी होगा, उनकी वर्तमान आयु कितनी है पूछ रहा है, ठीक है। हाँ एक्स मान के, हाँ इसको आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं, एक्स मानने का कोई तरीका नहीं है। ध्यान दीजिए, यहां पे देखिए कुछ नहीं करना है, इसमें क्या एक्स, इसमें देखिए ए और बी क्या है दोस्तों, दो लोग हैं, ए है और बी है। ये क्या है दोस्तों, इसकी आयु थ्री एक्स है, इसकी आयु क्या है, टू एक्स है। ध्यान दीजिएगा, दस वर्ष बाद उनकी आयु का योग क्या हो रहा है, अस्सी हो रहा है, यानी कि three x plus ten plus two x plus ten बराबर क्या हो रहा है दोस्तों, अस्सी है। ध्यान दीजिएगा, तो थ्री एक्स टू एक्स क्या हो जाएगा, फाइव एक्स प्लस दस दस क्या होगा, बीस, बराबर क्या है, अस्सी है। तो फाइव एक्स बराबर दोस्तों क्या होगा, बीस उधर जाएगा साठ, तो x बराबर क्या हो जाएगा, पांच से साठ करेंगे बारह, एक्स बराबर बारह हुआ। अभी आसान तरीका बता रहे हैं, एक्स मानना छोड़ दीजिए, डायरेक्ट आंसर देना सीखिए। हाँ ध्यान दीजिए, पूछ क्या रहा है, उनकी वर्तमान आयु कितनी है, बारह आया तो ये थ्री एक्स है, तो तीन गुने बारह करेंगे तो बारह तिहाई छत्तीस, दो गुने बारह करेंगे तो चौबीस, छत्तीस चौबीस ऑप्शन नंबर बी। हाँ छत्तीस चौबीस ऑप्शन नंबर बी। जितने भी स्टूडेंट का आ रहा है आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। हाँ छत्तीस चौबीस ऑप्शन नंबर बी। अभी आसान तरीका सिखा रहे हैं। हाँ ये तरीका नहीं लगाना है, बार बार एक्स नहीं मानना है, आप डायरेक्ट आंसर दे सकते हैं, लेकिन सीख लीजिए बस। हाँ यहां पे कह रहा है ए और बी की आयु का अनुपात ये थ्री टू टू, तो ये थ्री एक्स वर्ष का है, ये टू एक्स वर्ष का है। ध्यान दीजिएगा, दस वर्ष बाद उनकी आयु का योग अस्सी होगा। दस वर्ष यानी इसका भी उम्र दस वर्ष जुड़ेगा, इसका भी, और दोनों को जोड़ेंगे तो अस्सी के बराबर होगा। ठीक है, हाँ यहां पे आप चाहें तो देख सकते हैं, बारह तिहाई छत्तीस, बारह दूना के चौबीस, थ्री टू टू हो रहा है, थ्री टू टू हो रहा है। हाँ दस वर्ष बाद क्या होगा, दस इसमें भी जोड़ दीजिए, दस इसमें भी जोड़ दीजिए, तो ये छियालीस और क्या हो जाएगा दोस्तों, चौंतीस। हाँ छियालीस चौंतीस क्या हो जाएगा, अस्सी हो जाएगा, जोड़ के भी देख सकते हैं। ठीक है, लेकिन आपको आंसर देना है बस इतना ही, छत्तीस चौबीस आंसर होगा। ठीक है, समझने का सभी स्टूडेंट प्रयास करिए, अच्छे से देखिए प्रश्न को, सभी प्रश्न को देखिए, समझिए, सीखिए कैसे सॉल्व हो रहा है। अब देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, ऐसे प्रश्न के लिए पेन उठाने की जरूरत नहीं है। ए और बी की आयु का अनुपात क्या है दोस्तों, थ्री टू टू है। ध्यान दीजिए, थ्री टू टू, ए है और कौन है, बी है। दस वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात, ध्यान दीजिएगा आयु का, ध्यान दीजिए, दस वर्ष बाद उनकी आयु का योग अस्सी वर्ष होगा। ध्यान दीजिएगा, दस वर्ष बाद हो रहा है, तो ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करिए। तो वर्तमान में ये रेशियो दिया है, तो तीन दो रेशियो जोड़ेंगे तो क्या होगा, पांच, पांच रेशियो बराबर क्या, अस्सी नहीं, ये क्या है, दस वर्ष बाद है, तो दस प्लस दस, दो लोग हैं यानी कि बीस इसमें से माइनस करेंगे, तो वर्तमान में इनकी आयु का योग क्या रहा होगा दोस्तों, साठ। पांच रेशियो बराबर साठ, तो एक रेशियो बराबर क्या होगा, बारह। सीखिए, तो बारह तिहाई छत्तीस, बारह दूना के चौबीस। ये सीखिए, ये दोस्तों दस वर्ष बाद हो रहा है, तो वर्तमान में उम्र का योग क्या रहा होगा, ध्यान दीजिए, दो लोग हैं तो दोनों में दस दस वर्ष घटा दीजिए, बीस वर्ष घटा देंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, अस्सी में से बीस माइनस करेंगे साठ हो जाएगा। वर्तमान में इनकी उम्र का योग क्या होगा, साठ। और रेशियो वर्तमान में क्या है, तीन दो पांच, पांच रेशियो बराबर साठ वर्ष, तो एक रेशियो बराबर बारह वर्ष, और तो तीन रेशियो बराबर छत्तीस, बारह दूना के चौबीस। वेरी गुड, दोस्तों उम्मीद करते हैं आज की क्लास आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगा होगा, सारे क्वेश्चन बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। किसी क्वेश्चन में अगर आपको डाउट है तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा, उस क्वेश्चन को दोबारा हम समझा देंगे। वैसे यहाँ पे आप लोगों को डाउट एक भी परसेंट की नहीं होनी चाहिए, क्योंकि सारी चीजें हम एकदम basic से, जीरो लेवल से चैप्टर बाय चैप्टर क्लियर करते हुए चल रहे हैं। बस आप लोगों को तैयारी करना है, मन लगा के पढ़ना है। और साथ ही साथ अगर आप किसी अन्य एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हम आप लोगों को बता दें, एग्जाम की संपूर्ण तैयारी हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन के लिए कराई जा रही है SSC MAKER के ऐप पे। तो आप सभी लोग SSC MAKER का ऐप Download कर लीजिएगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, कमेंट बॉक्स में भी है। हम आपको बता दें, अगर आप SSC CGL 2022 एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आरंभ बैच चल रहा है, SSC GD 2022 के लिए फौजी बैच चल रहा है, SSC CHSL 2022 के लिए आपके लिए चल रहा है श्योर सिलेक्शन बैच, SSC MTS 2022 के लिए भी श्योर सिलेक्शन बैच चल रहा है। तो इन सभी एग्जाम की तैयारी या अन्य किसी अन्य एग्जाम की भी आप तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए भी SSC MAKER ऐप पे क्लासेस चल रही हैं। और सभी की सभी जो भी क्लासेस होती है SSC MAKER के ऐप पे वो जीरो लेवल से, basic से और चैप्टर बाय चैप्टर चल रही है। और कम फी में आप लोगों को बेहतर कंटेंट दिया जा रहा है जिसे आप पढ़ के हंड्रेड परसेंट अपना सिलेक्शन सुनिश्चित कर सकते हैं। अगर आप सिर्फ मैथ्स पढ़ना चाहते हैं तो मैथ्स के लिए भी क्लासेस एकदम basic से चली हुई है। यूपी पुलिस कांस्टेबल के लिए क्लासेस चली हुई है स्पेशल बैच, जिसमें आपकी यूपी पुलिस कांस्टेबल की सभी आपकी जो सिलेबस में सब्जेक्ट है पूरा बहुत ही अच्छे तरीके से क्लियर किया गया है। और हम आपको बता दें, अगर आप कंप्लीट मैथ और रीजनिंग की कोर्स लेना चाहते हैं तो वो भी चला हुआ है SSC MAKER के ऐप पे। और हम आपको बता दें, SSC MAKER का आप सभी लोग एग्जाम प्रिपरेशन जो ऐप है इसको आप सभी लोग क्या करेंगे, पहले तो आप लोग Download कर लेंगे, ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए मोबाइल में और इससे जुड़ जाइए। और आगामी किसी भी एग्जाम की आप तैयारी करेंगे तो आप एक बार ऐप पे विजिट करेंगे, देखेंगे उन सभी एग्जाम की बहुत ही शानदार तरीके से और जबरदस्त टीम के साथ आपकी तैयारी कराई जा रही है। तो आप लोग क्या करें, अभी SSC MAKER का ऐप Download कर लीजिए, जुड़ जाइए और मन लगा के तैयारी करिए और अपना सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट सुनिश्चित करिए। Thank you.